नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका वन डे एग्जामिनेशन ट्रिक पर, जो कि है UP TET, CTET, SSC, railways और पीसीएस के लिए। तो आज हम बात करेंगे सार्क देशों के मुख्य नामों पर, तो ऐसे देश जो जो सार्क देशों में सम्मिलित हैं। तो आइए देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे सार्क का फुल फॉर्म क्या होता है। तो सार्क का फुल फॉर्म होता है South South Asian Association Association for Regional Corporation, for Regional Cooperation cooperation. तो ये तो फुल फॉर्म हो गया सार्क का। सबसे पहले उसके बाद हम बात करेंगे कि क्या तरीका है इसको याद करने का। तो जैसे कि हमने तीन सौ सत्तर लेके तो लोग कहते हैं अब ज़मीन लेंगे कश्मीर में, तो मैं कहता हूँ अब भूमि लेंगे नेपाल में। तो उसका ट्रिक क्या है, अब भूमि नेपाल में, अब भूमि मतलब ज़मीन, भूमि कहाँ लेंगे, नेपाल में, नेपाल में, नेपाल में, ठीक है। अब देखिए आ हो जाएगा अफगानिस्तान, ये हो जाएगा अफगानिस्तान, ठीक है। बा हो जाएगा बांग्लादेश, सबको पता है, ये हो जाएगा बांग्लादेश, बांग्लादेश। भू हो जाएगा भूटान, ये हो जाएगा भूटान। मा हो जाएगा मालदीव्स, मालदीव्स। उसके बाद ने हो जाएगा नेपाल। पा हो जाएगा पाकिस्तान, सबको पता है, ये हो जाएगा पाकिस्तान। और ला हो जाएगा लंका, यानी श्रीलंका, ये हो जाएगा लंका, इसे श्रीलंका भी कह सकते हैं। तो हमारी ट्रिक से ये क्लियर हो गया दोस्तों कि सार्क देश में कौन-कौन आते हैं। अब भूमि नेपाल में, आ हो जाएगा अफगानिस्तान, बा हो जाएगा बांग्लादेश, भू हो जाएगा भूटान, मी मालदीव्स, ने नेपाल, पा पाकिस्तान, लंका, लंका श्रीलंका। दोस्तों ये थी हमारी ट्रिक। तो अगर आपको ये पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।